हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 12 English का फ्लेमिंगो बुक से एट्थ स्टोरी Going Places. ठीक है, इसके ऑथर है A.R. Barton, याद रखिएगा। Going Places एक इडियम है, यानी एक मुहावरा है जिसका मतलब होता है to be successful in one's career. अपने जीवन में सक्सेसफुल होने को क्या बोलते हैं? Going Places बोलते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पे इस स्टोरी में इसका मीनिंग कुछ और ही निकलेगा। इस स्टोरी का थीम है adolescent fantasizing and hero worshipping. इस स्टोरी में Sophie नाम की एक लड़की होती है, ठीक है, वो एक एडोलेसेंट है। एडोलेसेंट समझते हैं 10 से लेकर 19 साल का एज वाला बच्चा, उसको एडोलेसेंट कहते हैं। मतलब जब वो चाइल्डहुड से एडल्टहुड में जब वो जा रहा होता है, ठीक है, इस फेज़ को क्या बोलते हैं? एडोलेसेंट फेज़ कहते हैं, समझे? तो इस टाइम पे अक्सर क्या होता है कि जो बच्चे होते हैं वो फैंटेसाइज करने लग जाते हैं, सपना देखने लगते हैं रियल वर्ल्ड से हट के। भले ही वो सपना पूरा हो पाएगा नहीं हो पाएगा उनसे मतलब नहीं है, वो काफ़ी चीज़ ड्रीम करने लग जाते हैं, इसको बोलते हैं फैंटेसाइज करना। ठीक है, तो Sophie भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फैंटेसाइज करती है, बहुत चीज़ इमेजिन करने लग जाती है, हीरो वर्शिपिंग करती है। ठीक है, तो ये इस स्टोरी का थीम है, इसमें हमें समझने को मिलेगा। तो ये जो टाइटल है Going Places, इसमें क्या है? आयरनी है। ठीक है, अब इसको अभी के लिए आप याद कर लीजिए, आयरनी है। अब ये आयरनी कैसे है वो तो आपको स्टोरी समझने के बाद ही समझ में आएगा। ठीक है, चलिए, और ये बात याद रखिएगा, इसके ऊपर board exam में क्वेश्चन आ चुका है कि Going Places एक इडियम है, इसका मीनिंग क्या होता है, तो to be successful in one's career, ये याद रखिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं डिटेल में स्टोरी को। स्टोरी का शुरुआत यहाँ पे दो कैरेक्टर है, एक तो Sophie हो गया मेन कैरेक्टर, ठीक है, और दूसरी इनकी फ्रेंड ही है जैनसी। ठीक है, दोनों क्लासमेट है या फिर फ्रेंड है। तो दोनों स्कूल से घर लौट रहे हैं और घर आते वक्त दोनों आपस में बात करते हुए और रास्ते पर चलते हुए आ रहे हैं। ठीक है, तो देखिए दोनों क्या बातचीत करते हैं, लिखा हुआ है। Sophie बोलती है कि when I leave, Sophie said coming home from school, I am going to have a boutique. Sophie school से घर लौटते वक्त बोलती है कि जब मैं स्कूल से पास आउट हो जाऊंगी ना, तब मैं क्या करूंगी, एक बुटीक खोलूंगी। बुटीक समझते हैं, बुटीक एक छोटा सा दुकान होता है जिसमें आप फैशनेबल क्लोथिंग, ज्वेलरी ये सब बेचते हैं। ठीक है, डिजाइनर क्लोथ्स बेचते हैं। तो Sophie का मन है कि स्कूल से पास आउट होने के बाद एक बुटीक खोलना है। ठीक है, जैनसी जो कि उसकी एक फ्रेंड या फिर क्लासमेट है, वो बोलती है linking arms with her along the street, दोनों बाहों में बाह डालकर चल रहे हैं रास्ते में, लुक्ड डाउटफुल। तो जैनसी को ये आइडिया में थोड़ा डाउट होता है कि ये आइडिया सच में फुलफिल हो सकता है कि नहीं। क्यों? क्योंकि एक बुटीक खोलने के लिए takes money Soph, something like that. Jancy बोलती है कि बुटीक खोलने के लिए तो बहुत ज़्यादा पैसा लगेगा, और जैनसी इस बात से फुल्ली अवेयर है कि ये लोग एक लोअर मिडिल क्लास लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जिसमें उतना ईजिली इतना पैसा जुगाड़ करना पॉसिबल नहीं होता है जिससे कि एक बुटीक खोला जा सके, ठीक है। तो इसीलिए जेंसी यहाँ पे डाउटफुल डाउटफुली देखती है और बोलती है कि सोफ, यानी सोफी को वो सोफ बोल के बुला रही है, तो बोलती है कि इसमें पैसा तो लगेगा। तो इस पर सोफी बोलती है कि आई विल फाइंड इट, मैं जुगाड़ कर लूँगी पैसे का। Staring far staring far down the street, रास्ते में दूर देखते हुए ऐसा बात बोलती है वो। तो इस पर जेंसी बोलती है तो इतना पैसा जुगाड़ करने में तो काफ़ी लंबा समय लग जाएगा सेव करने में इतना पैसा। तो इस पर सोफी बोलती है well I will be a manager then. बोलती है ठीक है, इतना पैसा जुगाड़ करने में टाइम लगेगा तो मैं क्या करूँगी, पहले मैनेजर बन जाऊँगी, ठीक है। Yes of course to begin with, starting करने के लिए जब मैं स्कूल से पास आउट होंगी तो पहले क्या बनूंगी, मैनेजर बनूंगी। Till I have got enough, और जब तक मेरे पास उतना पैसा इकट्ठा ना हो जाए, ठीक है, तब तक मैं मैनेजर रहूँगी और फिर पैसा आ जाएगा तो मैं वापस क्या कर लूँगी, बुटीक खोल लूँगी अपना। But anyway I know just how it's all going to look. तो लाइक खैर जो जो भी हो, जैसे भी पैसा इकट्ठा हो, मुझे तो बस ये अभी दिख रहा है कि वो कैसा दिखेगा, मतलब ये बुटीक खुलने के बाद कैसा दिखेगा वो सोफी को दिख रहा है। तो यहीं पे हमें समझ में आ रहा है कि सोफी काफ़ी ज़्यादा क्या कर रही है, फैंटेसाइज कर रही है और काफ़ी ज़्यादा ड्रीम कर रही है, ठीक है। इसका जो ड्रीम है सोफी का वो काफ़ी एम्बिशियस, एक बड़ा ड्रीम है, जबकि वो रियल लाइफ में एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है, उतना पैसा नहीं है इनके पास, तभी भी इसका सपना काफ़ी बड़ा है। अब ये इतना बड़ा सपना देखना सही है कि गलत है, इसके बारे में बाद में जिक्र करेंगे, लेकिन आप स्टोरी को सुनते वक्त ये खुद भी सोचने की कोशिश कीजिएगा कि भले ही ये लोग गरीब है, लेकिन क्या सपना देखना बुरा चीज़ है या फिर अच्छा चीज़ है, वो देखेंगे हमें, ठीक है, ये सोचिएगा आप। और इसके ऊपर क्वेश्चन भी आता है एग्जाम में। तो अभी तक हमने जितना भी पढ़ा है इससे एक बात तो क्लियर हो गया कि दोनों का कैरेक्टर में क्या डिफरेंस है, सोफी और जेंसी में, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है। सोफी के बारे में हम एक चीज़ बोल सकते हैं कि सोफी क्या है, आइडियलिस्ट है, मतलब ये खाली ये ख्वाबी दुनिया में रहने रहने वाली लड़की है, ठीक है। मतलब इसको सिर्फ ख्वाब दिखा दो, सब अच्छा अच्छा चीज़ ये इमेजिन कर रही है, ऐसे इंसान को आइडियलिस्ट बोलते हैं। जबकि जेंसी को बोल सकते हैं कि जेंसी क्या है कि रियलिस्ट है, रियल वर्ल्ड में रहने वाली लड़की है, इसको पता है क्या लिमिटेशन है, क्या स्कोप है इनका, ठीक है। फिर सोफी को बोल सकते हैं कि सोफी क्या है, एम्बिशियस ड्रीम देखती है, जबकि जेंसी जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल इंसान को क्या बोलते हैं, प्रैग्मेटिक आउटलुक। इसका जो मतलब जो भी फोकस है, जो भी प्लान है, वो प्रैक्टिकल प्लान है जो पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। जबकि सोफी का ठीक उल्टा है। तो ये दो पॉइंट आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए ये सब वर्ड याद रखिएगा, प्रैग्मेटिक, आइडियलिस्ट, ठीक है। तो सोफी का पहला सपना था बुटीक खोलना। जेंसी जब उसको काउंटर करती है कि पैसा लगेगा इसको खोलने के लिए, तो इस पर सोफी बोलती है कि हम क्या बन जाएंगे, मैनेजर बन जाएंगे।
तो इस पर जैनसी फिर काउंटर करती है और बोलती है कि तुमको स्कूल से पास आउट होते ही तुरंत मैनेजर नहीं बना देंगे सोफ, ठीक है। तो इस पर सोफी बोलती है I will be like Mary Quant, लेकिन मैं मैरी क्वांट की तरह बनूँगी। मैरी क्वांट कौन है? एक रिनाउंड ब्रिटिश फैशन डिज़ाइनर है, ठीक है। लेकिन मैं भी मैरी क्वांट की तरह बनूँगी। I will be a natural, ठीक है। They will see it from the start, I will have the most amazing shop this city's ever seen. लेकिन लोगों को शुरू से ही दिख जाएगा कि मेरा शॉप थोड़ा अलग होगा, ठीक है, सबसे अच्छा होगा मेरा शॉप इस सिटी में। Jansie, knowing they were both earmarked for the biscuit factory, became melancholy. तो ये सब बात सुनकर जैनसी, जिसको ये बात अच्छे से पता था कि दोनों को ईयर मार्क्ड, ईयर मार्क मतलब दोनों का जो फ्यूचर है वो कहाँ पे फिक्स है, वो एक बिस्किट फैक्ट्री में फिक्स है। मतलब जैनसी को ये बात मालूम है कि स्कूल से पास आउट, पास आउट होने के बाद उन्हें कहाँ जॉब मिलने वाला है, एक बिस्किट फैक्ट्री में छोटा सा जॉब मिलने वाला है। तो ये रियलिटी जैनसी अच्छे से जानती है और, और इसी वजह से वो बिकेम मिलनकली, मतलब सैड हो जाती है जैनसी, ठीक है। She wished Sophie wouldn't say these things. वो विश करती है कि सोफी काश इतना बड़ा बड़ा सपना ना देखे, क्योंकि जब आप सपना देखते हैं, बहुत ही ज़्यादा बड़ा सपना देखते हैं, तो वो जब टूटता है तो दुख होता है, ठीक है, डिसअपॉइंटमेंट होता है। इसी वजह से जैनसी चाहती है कि सोफी ये सब चीज़ ना बोले, ठीक है, कि वो मैरी क्वांट की तरह बनेंगी, मैनेजर बनेंगी, बुटीक खोलेंगी, ऐसा नहीं, सपना नहीं देखे वो। When they reach Sophie's street, Jansie said, तो जब सोफी के स्ट्रीट मतलब जिस रास्ते में सोफी का घर था, जब वो लोग इस रास्ते में पहुँचे तब जैनसी बोलती है कि अब सिर्फ कुछ ही महीना बचा हुआ है सोफ, ठीक है, you really should be sensible, अब तुम्हें सेंसिबल बातें करना चाहिए, तुम्हें ये बात पता होना चाहिए कि अब हम स्कूल से पास आउट होंगे कहाँ काम करेंगे, बिस्किट फैक्ट्री में काम करेंगे, ये बात तुमको पता होना चाहिए। They don't pay well for the shop work, you know that your dad would never allow it. और तु, और तुम्हें ये भी बात मालूम है कि आप जब तुम दुकान में काम करोगी तो ज़्यादा पैसा तो मिलेगा नहीं, और ये सब देखते हुए तुम्हारे पिताजी कभी अलाउ नहीं करेंगे कि तुम एक क्या खोलो, बुटीक खोलो। तो इस पर सोफी बोलती है कि और एन एक्ट्रेस, बोलते कि ठीक है मैं एक्ट्रेस ही बन जाऊंगी, मैनेजर नहीं बनूंगी तो एक्ट्रेस बन जाऊंगी। फिर से उसका सपना शिफ्ट हो गया है। Now there's real money in that, बोलते कि इसमें तो बहुत पैसा मिलेगा, ठीक है। Yes and I could maybe have the boutique on the side, बोलते कि मैं मेन काम एक्ट्रेस तो बनूंगी ही और side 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 by side boutique भी खोलूंगी, ठीक है। और एक्ट्रेसेस को तो फुल टाइम काम नहीं करना पड़ता है, है कि नहीं, ऐसा वो बोलती है। Anyway that और a fashion designer you know something a bit sophisticated, मतलब खैर जो भी हो, क्या तो मैं एक एक्ट्रेस बनूंगी, नहीं तो एक फैशन डिजाइन फैशन डिजाइनर मतलब बुटीक खोलूंगी, ठीक है, कुछ ना कुछ हट के करूँगी, अलग करूँगी, ठीक है। And she turned in through the open street door leaving Jansie standing in the rain. और इतना बोल के वो अपने घर में एंटर कर जाती है, और उस समय बारिश हो रहा होता है तो जैनसी अभी रास्ते में खड़ी है बारिश में, ठीक है।
तो यहाँ पे वो सीन एंड हो गया। अब सीन घर के अंदर का बताया जा रहा है, ठीक है। If ever I come into money I will buy a boutique. जो Sophie है घर में एंटर करते ही बोलती है कि अगर मेरे पास इतना पैसा आ जाएगा तो मैं उस पैसे से क्या एक बुटीक खोलूँगी, ठीक है। घर के अंदर घुसते ही ये बात बोलती है। हाँ, if you ever come into money, if you ever come into money you will buy us a blessed decent house to live in, thank you very much. तो ये बात कौन बोलता है? तो ये बात Sophie के फादर बोलते हैं। घर का अंदर का सीन चल रहा है अभी। फादर, Sophie क्या बोलती है कि अगर मेरे पास पैसा आया तो मैं बुटीक खोलूंगी। तो फादर इस पर बोलते हैं चिढ़ के कि अगर तुम्हारे पास कभी पैसा आया तो तुम क्या करोगी, हमारे लिए एक अच्छा सा घर खरीदोगी, ठीक है, बस। Sophie's father was scooping shepherd's pie into his mouth as hard as he could go, his plump face still grimy and sweat marked from the day. Sophie का पिताजी जो ये बात बोले थे उनको अब डिस्क्राइब किया गया है कि उनके पिताजी अभी क्या कर रहे हैं इस सीन में। स्कूपिंग मतलब चम्मच से काट काट के खा रहे हैं। क्या खा रहे हैं? शेफर्ड्स पाई खा रहे हैं, ठीक है। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इसको शेफर्ड पाई बोलते हैं। और अपने मुंह में जितना बड़ा हो सके उतना बड़ा मतलब पोर्शन मुंह के अंदर डाल रहे हैं। और जब मुंह के अंदर डाल रहे हैं तो उनका जो प्लम्प फेस यानी जो गोल मटोल सा चेहरा है, वो गोल मटोल चेहरा अभी भी काफ़ी क्रीमी यानी डर्टी है और पसीने से लथपथ है, ठीक है। मार्क्ड फ्रॉम द डे, वो दिन भर जो मेहनत करके होते हैं मतलब उनका शरीर वैसे ही गंदा है अभी, और उतना गंदा शरीर में ही वो खाना खा रहे हैं, ठीक है। She thinks money grows on trees, don't she dad, said little Derek. अब डेरेक एक और कैरेक्टर आ गया, Sophie का छोटा भाई है डेरेक, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। Sophie का छोटा भाई डेरेक। जैनसी इसकी फ्रेंड अभी सीन से साइड है, उसको अभी भूल जाइए थोड़ी देर के लिए। डेरेक बोलता है कि पिताजी लगता है कि ये सोचती है कि पैसे जो है वो पेड़ पे उगते हैं, ऐसा डेरेक बोलता है। Hanging on the back of his father's chair, father के चेयर पे पीछे झूलते झूलते ये बात बोलता है। देयर मदर साइड, तो ये सब बात सुन के जो मम्मी है वो साई मतलब जो गहरा सांस लेती है। Sophie watched her back stooped over the sink and wondered at the incongruity of the delicate bow which fastened her apron strings. अब देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। Sophie देखती है अपनी मम्मी को, ठीक है, देखती है कि मम्मी जो है stooped over the sink, sink पे बेंट हुई है, बेंड होकर कुछ धो रही है उसमें, ठीक है। और Sophie सोचती है, वंडर करती है कि एट द इनकॉन्ग्रुइटी, इनकॉन्ग्रुइटी का मतलब होता है incompatible, unfit, of the delicate bow which fastened her apron strings. Sophie की मम्मी जो है वो एप्रन पहनी हुई है, तो एप्रन के जो धागे हैं वो कमर पे इतना डेलिकेट कोमल तरीके से बांधा हुआ है, इतना कोमल गांठ है वो, वो उसी को वो सोचती है कि ये कहीं खुल ना जाए ये गांठ, ठीक है। इनकॉन्ग्रुअस है ये गांठ। काम इतना मतलब वो टफ कर रही है, सिंक में बेंड होके कुछ बर्तन या फिर कुछ धो रही होगी, तो एक तो काम टफ है और ऊपर से इतना डेलिकेट बाव है वहाँ पे, मतलब जो, जो गांठ बांधा हुआ है वो काफ़ी धीर हल्का सा गांठ बांधा हुआ है, वो कहीं खुल ना जाए, ये Sophie सोच रही है, क्योंकि गांठ खुल जाएगा तो ये एप्रन भी खुल जाएगा और हो सकता है उनकी मम्मी का कपड़ा ख़राब हो जाए, ठीक है। ये है इस लाइन का मीनिंग। इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, इसको याद रखिएगा। इस चैप्टर का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर से उम्मीद करते हैं आपको मालूम ही है कहाँ मिलेगा, मेरे वेबसाइट पे, ठीक है। अभी आप इसको अच्छे से समझ लीजिए, जो जो बात हम बोल रहे हैं उतना याद रखिए और फिर वो आप क्वेश्चन आंसर इजीली प्रिपेयर कर लेंगे। देखिए, द डेलिकेट सीमिंग बाव, वो बाव, वो जो गांठ जो था वो काफ़ी हल्का सा गांठ दिख रहा था, एंड द क्रूक्ड बैक, और जो उनकी माँ का जो कमर था वो क्रूक्ड यानी बेंड था, ये दोनों चीज़ आपस में इनकॉन्ग्रुअस, फिट नहीं खा रहे थे, ठीक है। The evening had already blacked in the windows and the small room was steamy from the stove and cluttered with a heavy breathing man in his vest at the table and the dirty washing piled up in the corner. हाँ, हम आपको स्टार्टिंग में एक बात बोले थे कि Sophie जो है एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है। तब आपके मन में ये डाउट आया होगा कि ये हम कैसे बोल सकते हैं, कोई प्रूफ तो होना चाहिए ना, कैसे पता चल रहा है कि Sophie lower middle class family से बिलोंग करती है। तो वो हमें इस लाइन से पता चल रहा है, ठीक है। देखिए लिखा है कि शाम हो गया था, ठीक है, और अंधकार छा गया था, खिड़की के बाहर काला दिख रहा था, ब्लैक दिख रहा था, ठीक है। द स्मॉल रूम, सबसे पहले तो जो रूम में ये लोग रह रहे हैं वो छोटा सा रूम है, ये पहला प्रूफ हो गया, ठीक है। Was steamy from the stove, जो स्टोव था, चूल्हा था, वहाँ से वाटर वेपर और धुआं वो निकल के वो पूरा रूम स्टीमी हो गया था, ठीक है, समझ रहे हैं, धुआं से भर गया था। तो ये इससे भी पता चल रहा है कि ये लोग का घर, ये लोग मतलब लोअर मिडिल क्लास फैमिली को बिलोंग करते हैं। And cluttered with the heavy breathing man in his vest. Heavy breathing man मतलब Sophie के पिताजी को यहाँ पे बोला गया है, काफ़ी गैर मतलब भारी तरीके से सांस ले रहे, सांस ले रहे तो आवाज़ आता है, ठीक है। वो वेस्ट पहने हुए हैं एट द टेबल, और टेबल पे बैठे हुए हैं, और उनका बैठने से वो रूम क्लटर मतलब रूम ख़राब सा हो गया है, ठीक है। एंड द डर्टी वॉशिंग, और आ, गंदे गंदे जो कपड़े हैं वो piled up in the corner, corner पे वो उनका ढेर लगा हुआ है। तो इससे समझ में आ रहा है कि ये लोग उतने पैसे वाले तो है नहीं, लोअर मिडिल क्लास फैमिली है, ठीक है। Sophie felt a tightening in her throat, very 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 important line, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है। तो Sophie ये सब सीन देख के उसको थोड़ा घुटन सा होता है, टाइटनिंग इन हर थ्रोट, ठीक है, गले में घुटन सा होता है। इसका मीनिंग पूछेंगे एग्जाम में कि क्यों वो अपने थ्रोट में टाइटनिंग फील करती है।
तो इसका आंसर होगा ये कि she is unable to accept her middle class background. इतना गरीबी देख के उसे वो सब पसंद नहीं आता है। उसका तो सपना है एक्ट्रेस बनने का, मैनेजर बनने का, बुटीक खोलने का, कहाँ वो ये सब घर में पड़ी हुई है, ठीक है, इसलिए उसको, उसको यहाँ पे अच्छा नहीं लगता है। तो she went to look for her brother Geoff. तो वो उस रूम से निकल सक, निकल के कहाँ पे जाती है, अपने बड़े भाई जियोफ के पास जाती है। तो अभी तक समझ में आ रहा है फैमिली में कौन कौन है, Sophie, Sophie का छोटा भाई कौन है, डिरेक, ये रहा, फिर इसका बड़ा भाई भी है जियोफ। तो इस स्टोरी में डिरेक का उतना रोल तो है नहीं, लेकिन जियोफ एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, इसको हम लोग स्टडी करेंगे, ठीक है। तो और इस लाइन से हमें यह भी चीज़ क्लियर हो रहा है कि जब भी Sophie को टेंशन होता है, प्रॉब्लम में होती है, तो वो किसके पास चली जाती है, अपने भाई, बड़े भाई जियोफ के पास जाती है। इन दोनों का रिश्ता काफ़ी क्लोज है, ठीक है। टू सीक सोलेस, ये याद रखिएगा। चलिए, तो Sophie अभी चली गई है, आ, जियोफ के रूम में, जी, देख, और जियोफ वहाँ पे क्या कर रहा है वो देखिए। He was kneeling on the floor in the next room tinkering with a part of his motorcycle over some newspaper spread on the carpet. Geoff क्या कर रहा है, वो घुटनों के बल फ्लोर पे बैठा हुआ है बगल वाले रूम में, ठीक है। टिंकरिंग मतलब ट्राइंग टू रिपेयर। जब कोई इंसान के पास ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है लेकिन तभी भी वो किसी इंस्ट्रूमेंट को ठीक करने की कोशिश करता है, उसको बोलते हैं टिंकरिंग कर रहा है वो, ठीक है, घाट रहा है। तो क्या चीज़ टिंकर कर रहा था वो, with a part of his motorcycle. Motorcycle का कोई एक पार्ट था, उसको वो कुछ टिंकर रिपेयर कर रहा था, और चूँकि ये इसमें काफ़ी मोबिल तेल वगैरह होता है तो इसलिए वो कारपेट पे एक अखबार बिछा के उसको साफ़ कर रहा था, ठीक है। He was three years out of school. Geoff को स्कूल से पास आउट हुए हुए तीन साल हो गया है, और अभी वो क्या है, एक अप्रेंटिस मैकेनिक है। अप्रेंटिस मैकेनिक मतलब अभी फुल्ली मैकेनिक नहीं बना है, वो एज अ हेल्पर किसी दूसरे मैकेनिक के अंडर में काम करता है, ठीक है। Travelling to his work each day to the far side of the city, और डेली वो शहर के बहुत दूर इलाके में जाता है काम करने के लिए, ठीक है। ये जियोफ के बारे में बताया जा रहा है। He was almost grown up now, अब ये काफ़ी जवान हो चुका था Geoff. And she suspected areas of his life about which she knew nothing. She यानी Sophie, Sophie को पता नहीं था कि जियोफ मतलब क्या क्या काम करता है, क्या क्या उसके लाइफ का वो सब एरियाज मतलब जिस, जिसके बारे में Sophie को पता नहीं था। Sophie डाउट करती थी कि वो इस समय में ऐसा ये करता होगा, वो करता होगा, ठीक है, ऐसा वो सोचती थी। About which he never spoke. Geoff कभी बताता नहीं था कि वो बाकी टाइम में क्या करता है, कब किससे मिलता है, कहाँ जाता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ Sophie को मालूम नहीं था, तो Sophie इस पर सस्पेक्ट डाउट करती थी, ठीक है। He said little at all ever voluntarily. और जियोफ का खास बात यह था कि वो वॉलेंटरली मतलब इच्छा से कभी भी कुछ भी नहीं बोलता था, कब बहुत कम बोलता था, ठीक है, जितना पूछो उतना ही जवाब देता था।
Words had to be prised out of him like stones out of the ground. जैसे ग्राउंड से पत्थर उठा के फेंकने में एफर्ट लगता है, वैसे ही जियोफ से कुछ बुलवाने में भी उतना ही एफर्ट लगता है, ठीक है। उससे कोई चीज़ बुलवाना पड़ता था, वो खुद कुछ नहीं बोलता था। And she was jealous of his silence, और इसी साइलेंस का वजह से सोफी काफ़ी जेलस फील करती थी जियोफ से, समझ रहे क्यों? क्योंकि when he wasn't speaking it was as though he was away somewhere out there in the world in those places she had never been. क्योंकि जियो क्या था, जियोफ क्या था, वो अपने में ही मगन रहता था, ज़्यादा किसी से बातचीत नहीं करता था। तो सोफी सोचती थी कि जब जियोफ बात नहीं कर रहा है मतलब वो अपने ही ख्यालों में खोया हुआ है, वो एक अलग दुनिया में है, ठीक है, ऐसी दुनिया में, ऐसे प्लेस में है जहाँ पे सोफी कभी विजिट नहीं की है, ठीक है। और यही चीज़ सोफी को काफ़ी अट्रैक्ट भी करता था जियोफ की तरफ, समझ रहे हैं कि नहीं? ये पहला पॉइंट। आगे देखिए, अब इसको हम अंडरलाइन किए हैं, बताएंगे क्वेश्चन कैसा बनेगा, अभी समझते चलिए। Whether they were only the outlying districts of the city or places beyond in the surrounding country, who knew? तो यहाँ पे बोला गया था कि जब जियोफ बात नहीं कर रहा होता है, इसका मतलब जियोफ अपने ही दुनिया में है, वो अलग ही प्लेस में है। वो प्लेस हो सकता है कि बगल का डिस्ट्रिक्ट हो, या फिर वो प्लेस हो सकता है कि सराउंडिंग दूसरे कंट्री का कोई प्लेस हो, किसे पता था, ठीक है। They attained a special fascination simply because they were unknown to her. लेकिन सोफी के लिए ये काफ़ी एक फैसिनेटिंग चीज़ था, एक अट्रैक्टिव चीज़ था कि जियोफ साइलेंट जब रहता है तो वो अपना ही ख्यालों में खोया हुआ है, ठीक है। तो सोफी को मालूम नहीं जियोफ क्या सोच रहा है, नहीं सोच रहा है, ठीक है। सोफी के आउट ऑफ रीच है, मतलब जियोफ क्या सोच रहा है, ठीक है। तो इसी से सोफी काफ़ी ज़्यादा फैसिनेट, अट्रैक्ट होती थी जियोफ की तरफ, ठीक है। और यहाँ पे आपने देखा भी, जब सोफी को थोड़ा टेंशन हुआ था तो सोफी किसके पास गई थी, जियोफ के पास ही गई थी। आगे देखिए, Perhaps there were also people, exotic, interesting people of whom he never spoke. एक तो हो गया प्लेस, अलग अलग प्लेस में जाता होगा, और ये भी हो सकता है कि ऐसे लोग जो कि काफ़ी एग्जॉटिक, अनयूजुअल, अलग अलग टाइप के लोगों से ये मिलता हो, ठीक है, इंटरेस्टिंग लोगों से मिलता हो, उन लोगों के बारे में जियोफ कभी नहीं बताता है। इट वॉज पॉसिबल, तो भले ही जियोफ एक काफ़ी शांत बच्चा है, ठीक है, शांत भाई है, जल्दी नया फ्रेंड्स बनाता नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी ऐसा हो सकता है कि जियोफ डेली नए नए लोगों से, एग्जॉटिक लोगों से, इंटरेस्टिंग लोगों से मिलता होगा, ठीक है, और उनसे अच्छा अच्छा बात करता होगा। तो ये चीज़ भी सोफी को अट्रैक्ट करता है जियोफ की तरफ। She long to know them, समझ रहे, सोफी को भी ये चीज़ जानना था कि जियोफ किससे मिलता है, किससे बात करता है, सोफी को भी उनसे बात करना था, ठीक है। शी विश्ड, सोफी चाहती थी, विश करती थी कि she could be admitted more deeply into her brother's affection. Sophie चाहती थी कि उसका भाई उसे और भी प्यार करे, उससे अपना सारा बात शेयर करे, ठीक है। And that some day he might take her with him, और कोई एक दिन ऐसा भी आए जब उसका भाई उसे भी अपने साथ लेके जाए, ठीक है।
Though her father forbade it, भले ही इस चीज़ को उसके पिताजी काफ़ी मन, मना करते थे कि Sophie कभी अपने भाई के साथ नहीं जाएगी। And Geoff never expressed an opinion, और जियोफ ने तो कभी अपना ओपिनियन ही एक्सप्रेस नहीं किया, मतलब जियोफ का मन है कि नहीं Sophie को अपने साथ ले जाने का, उन्होंने कभी अपना ओपिनियन ही नहीं दिया, ठीक है। और उसके पिताजी इसके सख्त मना करते थे Sophie को कहीं ले जाने से, ठीक है। She knew he thought her too young, Sophie को मालूम था कि जियोफ सोचता है कि Sophie काफ़ी छोटी है, ठीक है, इसलिए वो सारा बात Sophie से शेयर नहीं करता था। एंड she was impatient, और यही चीज़ Sophie को बेचैन करता था। She was conscious of a vast world out there waiting for her. Sophie को मालूम था कि एक बहुत ही बड़ा दुनिया है जो उसका इंतज़ार कर रही है, और Sophie को ये बात भी मालूम था कि she would feel as at home there as in the city which had always been her home. तो अभी जिस सिटी में रह रही है वैसा ही कंफर्टेबल वो उस जगह में भी फील करेगी जो जिस जगह में वो Sophie गई नहीं है, ठीक है। It expectantly awaited her arrival, वो जगह जो अननोन प्लेसेस है वो मानो वेट कर रहे हैं Sophie के आने का, ठीक है। ऐसा Sophie फैंटेसाइज करती है, इमेजिन कर रही है, सपना देख रही है वो। She saw herself riding there behind Geoff, और वो देखिए सपना देखते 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 क्या सोचती है, वो इमेजिन करती है कि वो जियोफ के पीछे बैठ के जा रही है, ठीक है। He wore new shining black leather, Geoff जो है वो नए शाइन करता हुआ काले रंग का लेदर जैकेट पहना हुआ था, और Sophie जो है वो एक येलो ड्रेस पहनी हुई है और उसके कंधों पे एक केप ऐसे पर्दे जैसा कुछ झूल रहा है, ठीक है। और जब ये लोग बाइक से राइड करते हुए आगे जा रहे हैं तो वो जो केप है, जो पर्दा है, वो फ्लो कर रहा है, हवा में लहरा रहा है। There was a sound of applause as the world rose to greet them, और जैसे ये लोग रास्ते से जा रहे हैं तो पूरा दुनिया ताली बजा के इन, इनका स्वागत कर रही है, ऐसा कुछ वो इमेजिन कर रही है Sophie, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि Sophie क्यों कैसे अट्रैक्ट होती थी अपने भाई की तरफ, किन किन रीज़नों से अट्रैक्ट होती है, ठीक है। तो पहला रीज़न तो ये हो गया कि जियोफ ज़्यादा कुछ बताता नहीं था उसको, तो Sophie सस्पेक्ट करती थी कि जब वो बात नहीं कर रहा होता है तो वो एक अलग ही प्लेस में चला जाता है, ठीक है। फिर आ, Sophie इस बात से भी अट्रैक्ट होती थी कि जो जियोफ है वो रोज़ नए नए इंटरेस्टिंग लोगों से मिलता है, तो Sophie को भी उनसे मिलना था, तो इन सब चीज़ों से अट्रैक्ट होती है। इसका डिटेल आंसर आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, अच्छे से वहाँ पे सिंपल लैंग्वेज में लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे देखिए। He sat frowning at the oily component he cradled in his hand. अब वापस सीन पे आते हैं, जियोफ क्या कर रहा होता है उस समय, वो एक मोटरसाइकिल पार्ट को टिंकरिंग रिपेयर कर रहा होता है, तो वो काफ़ी फ्राउनिंग गुस्से से देख रहा होता है उस ऑयली कंपोनेंट को, ऑयली पार्ट को, जिसे वो होल्ड किया होता है अपने हाथों में।
As though it were a small dumb animal and he was willing it to speak. वो उस पार्ट को ऐसे होल्ड किया होता है जैसे कि मानो एक वो एक गूँगा एनिमल हो और वो चाहता हो कि जियोफ चाहता हो कि वो पार्ट कुछ बोले उसे, ठीक है। तो इस पर Sophie बोलती है यहाँ पे अभी आके कि I met Danny Casey, Sophie said. Sophie room में एंटर करती है बोलती है कि मैं डेनी कैसी से मिली। अब ये डेनी कैसी कौन है इसके बारे में दो बात याद रखिए। सबसे पहले ये एक आयरिश फुटबॉल प्लेयर है, बहुत ही यंग एज का है ये, ठीक है, फुटबॉल प्लेयर है आयरिश। और दूसरा बात, प्लेड फॉर यूनाइटेड, यूनाइटेड नाम का एक टीम है उसके लिए ये खेलता है, ठीक है, डेनी कैसी। तो हमने जो स्टार्टिंग में देखा था इस स्टोरी का दो थीम था, एक है एडोलेसेंट फैंटेसाइजिंग और दूसरा है हीरो वॉरशिपिंग। तो यहाँ पर डेनी कैसी एक हीरो की तरह है, तो इसका ये लोग अंधभक्त, मतलब देखिए कैसे इसका वॉरशिपिंग होता है वो देखिए। इसके लिए अभी दो पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। तो इस पे जियोफ बोलता है he looked around abruptly where. Geoff भी काफ़ी एक्साइट हो जाता है, बोलते हैं कहाँ मिली उनसे, क्योंकि ये काफ़ी फेमस पर्सनालिटी है। तो इस पे ये रिप्लाई देती है Sophie कि इन द आर्केड, आर्केड में मिली, ठीक है, फनीली इनफ, और ये काफ़ी फनी बात है आर्केड में मिलना। आर्केड क्या होता है? A covered passage way with shops. आप पिक्चर में देख सकते हैं ऐसा ऊपर में छत लगा हुआ है और दोनों साइड में क्या है, दुकान है, इसको आर्केड बोलते हैं। तो यहीं पे मिली थी वो। कौन किससे मिला था? Sophie मिली थी डेनी कैसी से। डेनी कैसी कौन है? एक आयरिश फुटबॉल प्लेयर है जो कि यूनाइटेड टीम के लिए खेलता है, ठीक है। तो इस पर जियो बोलता है कि इट्स नेवर ट्रू, ये सच नहीं हो सकता है। Sophie बोलती है I did to, लेकिन मुझे विश्वास नहीं हुआ, लेकिन ये सच है। You told dad, Sophie, Geoff पूछता है Sophie से कि क्या तुमने ये बात पिताजी को बताया? She shook her head. तो Sophie सिर हिला के बोलते हैं कि नहीं, नहीं बताया। Chastened at his unawareness that he was always the first to share her secrets. Very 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 important line. यहाँ पे Sophie जो है वो जियोफ को कितना, मतलब जियोफ के बारे में कितना रिस्पेक्ट करती है, कितना अच्छा फील करती है, वो इस बात से पता चलता है। Sophie ये क्वेश्चन सुन के काफ़ी ज़्यादा चेसेंड यानी डिसअपॉइंटेड हो जाती है, उदास हो जाती है। क्यों? क्योंकि आ, Sophie सोच Sophie सोच रही है कि ये बात जियोफ को मालूम होना चाहिए कि कोई भी नया बात होता है वो सबसे पहले आके जियोफ को बताती है, तभी किसी और को बताती है, ठीक है। तो यहाँ पे जियोफ जो ये क्वेश्चन कर देता है कि क्या तुमने ये बात पिताजी को बताया, तो Sophie सोचती है कि ये बात जियोफ को मालूम होना चाहिए था कि कोई भी नया बात तो हम सबसे पहले इसी को बताते हैं, तो ये क्यों पूछ रहा है कि पिताजी को बताया कि नहीं, ठीक है। Sophie के लिए जियोफ स्पेशल है, ठीक है।
तो वही यहाँ पे लिखा है कि चैसन मतलब काफ़ी डिसअपॉइंट हो जाती है कि जियोफ इस बात को लेकर अभी भी अनअवेयर है कि वही पहला बंदा होता है जिससे वो अपना सीक्रेट शेयर करती है, ठीक है। I don't believe it, Geoff बोलता है कि मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि तुम डेनी कैसी से मिली हो। तो इस पर सोफी और इलेबोरेट करती है कि there I was looking at the cloth in clothes in Roy's window when someone came and stood beside me. देखिए मैं क्या कर रही थी, आर्केड में बहुत सारा दुकान है, तो एक दुकान का नाम है रॉयस, ठीक है। तो वहाँ पे विंडोज़ पे वो खड़ी होकर कुछ क्लोथ्स कपड़े देख रही थी। तभी क्या होता है कि कोई आता है और मेरे बगल में खड़ा हो जाता है, ठीक है। मैं देखती हूँ सिर उठा के कि कौन खड़ा हुआ मेरे बगल में, and who should it be but Danny Casey. तो मेरे बगल में और कोई नहीं था बल्कि सिर्फ डेनी कैसी था। तो ऐसे मुलाकात होता है उन दोनों का, ऐसा बात सोफी बताती है। अब ये सच है कि नहीं, सच में वो मिली है कि नहीं डेनी कैसी से, ये थोड़ी देर के लिए सस्पेंस रखते हैं, आप पता कीजिए खुद ही, ठीक है, आपको बाद में बताएंगे। All right, what does he look like. तो इस पर जियो पूछता है कि ठीक है बताओ वो कैसा दिखता है। तो इस पर सोफी बोलती है ओ come on, you know what he looks like. लेकिन चलो रहने भी दो, ये बात तो तुम्हें भी मालूम है कि वो कैसा दिखता है। क्लोज टू आई मीन, तो इस पर जियो बोलता है कि जब करीब से देखते हैं तब कैसा दिखता है वो बताओ मुझे। तो well he has green eyes, Sophie बोलती है कि उसके ग्रीन कलर के आंखें हैं, जेंटल आईज है काफ़ी, and he is not as tall as you would think, उतना लंबा भी नहीं है जितना तुम सोच रहे हो, ठीक है, हाइट नॉर्मली है। She wondered if she should say about his teeth but decided against it. वो सोचती है कि दांतों के बारे में बताए कि नहीं, फिर सोचती है कि छोड़ो दांतों के बारे में नहीं बताते हैं, सिर्फ वो आंखों के बारे में बताती है जो कि ग्रीन होता है और हाइट के बारे में बताती है, ठीक है। चलिए, Their father had washed when he came in and his face and arms were shiny and pink and smelled of soap. तब तक ये सब बात होते होते तब तक उनके पिताजी नहा लिए थे, ठीक है, और उनके जो फेस थे जो और बाँ थे वो चमक रहे थे, पिंक कलर के दिख रहे थे, अब पसीना सब निकल गया था और उनसे सोप का स्मेल आ रहा था, ठीक है। He switched on the television, आके टीवी चालू, टीवी स्टार्ट करते हैं और tossed one of little Derek's shoes from his chair on to the sofa. और उनके चेयर पे डेरेक का एक जूता पड़ा हुआ था, तो वो जूता उठा के सोफे पे फेंक देते हैं और अपने चेयर पे बैठ जाते हैं विद अ ग्रंट, आवाज़ करते हुए बैठ जाते हैं, ठीक है। Sophie met Danny Casey, Geoff said. तो जियोफ अपने पिताजी को ये बात बताता है कि सोफी डेनी केसी से मिली आज आर्केड में। Sophie wriggled where she was sitting at the table. तो ये बात सुन के सोफी रिगल्ड मतलब कांप उठती है कि अरे ये बात पिताजी को क्यों बता दी है, ठीक है। Her father turned his head on his thick neck to look at her. तो उसके पिताजी अपना मोटे गर्दन को टर्न करके देखते हैं सोफी की तरफ। His expression was one of disdain, और उनके चेहरे पे एक्सप्रेशन कैसा था, डिसडेन यानी डिसलाइक, काफ़ी चिढ़ के देखते हैं कि वो पिताजी को मालूम है कि ये लड़की का आदत क्या है, खाली फेंकती है उठा उठा के, ठीक है, किसी से मिली नहीं होगी, झूठ मूठ यहाँ पे मतलब कि झमेला क्रिएट कर रही है।
It's true Geoff said. Geoff बोलता है कि ये सच है, वो सच में मिली है आर्केड में। I once knew a man who had known Tom Finney, his father said reverently to the television. पिताजी काफ़ी ध्यान से टीवी देखते हुए बोलते हैं कि मैं एक बार, अ, ऐसे इंसान को जानता था जो टॉम फिनी को जानते थे। टॉम फिनी कौन है? ये भी काफ़ी जाने माने फुटबॉलर हुआ करते थे पिताजी के ज़माने के, ठीक है। तो वो ऐसे इंसान को जानते थे जो टॉम फिनी को जानते थे। But that was a long time ago, लेकिन ये काफ़ी पहले का बात है, ये बात पिताजी बोलते हैं, ठीक है। You told us, Geoff said, मतलब कि पिताजी आप पहले भी बोल चुके हैं इनके बारे में। तो फादर बोलते हैं Casey might be that good someday. तो बोलते हैं कि डैनी केसी भी किसी एक दिन टॉम फिनी जितना महान खिलाड़ी बनेगा, ठीक है। Better than that even, he is the best. तो इस पर, आ, जियोफ बोलता है कि, आ, डैनी केसी टॉम फिनी से भी अच्छा खिलाड़ी बनेगा, वो बेस्ट है। फादर बोलते हैं if he keeps his head on his shoulder, मतलब सेंसिबल और कंपोज्ड है। अगर डैनी केसी अपने सिर को मतलब शोल्डर के ऊपर रखे, मतलब अच्छे से सोचे, ज़्यादा घमंड ना चढ़े उस पर, ठीक है, तब जाके वो उतना महान खिलाड़ी बन सकता है। If they look after him properly, और ये मैनेजमेंट पे भी डिपेंड करेगा कि वो उसका ठीक से ध्यान रखते हैं कि नहीं। आज के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस है यंगस्टर के लिए इसके, इस गेम में, फुटबॉल में, ठीक है। He will be all right, he is with the best team in the country. तो इस पे जियो बोलता है कि हाँ वो अच्छा ही रहेगा, ठीक है, कभी उस पर घमंड नहीं चलेगा क्योंकि वो इस कंट्री का है। कौन सा कंट्री है ये? आयरलैंड। इस कंट्री का बेस्ट टीम के साथ है। टीम का नाम बताइए क्या है? यूनाइटेड, ठीक है। चलिए, ही इज़ वेरी यंग, तो फादर बोलते हैं कि लेकिन वो अभी वो काफ़ी कम उम्र का है। He is older than I am, लेकिन मेरे से तो ज़्यादा उम्र का है, जियो बोलता है। Too young really for the first team. First team मतलब जो मेन टीम होता है खेलने के लिए, ठीक है। तो बोलता है कि फर्स्ट टीम में खेलने के लिए ये अभी भी काफ़ी कम उम्र है ये। You can't argue with that sort of ability. जो जियो इस पर बोलता है कि आप इस पर आर्ग्यू नहीं कर सकते क्योंकि उसका एबिलिटी इतना ज़्यादा है तो ये उतना मैटर नहीं करता है। He is going to buy a shop Sophie. तो अभी मतलब जियो और फादर का बातचीत चल ही रहा था, बीच में अब सोफी आती है और मतलब बीच में अब ये बोलती है, ये बोलती है कि आ, ये डेनी केसी जो है वो एक शॉप खरीदने वाला है। Said from the table, table पे बैठे बैठे बोलती है। हर फादर ग्रीमेज्ड, ग्रीमेज मतलब काफ़ी पेन और डिसगस्ट, मतलब काफ़ी बेकार तरीके से उसकी तरफ देखते हैं और बोलते हैं where did you hear that, hear that, तुमने ये चीज़ कहाँ सुन लिया अब, ठीक है, ये भी तो कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है तुम्हारा। He told me so, Sophie बोलते कि उसने मुझे खुद बताया है। तो he muttered something inaudible and dragged himself round in his chair. उसके पिताजी कुछ बड़बड़ाते हैं जो समझ में नहीं आता है और फिर चेयर को टर्न करके बोलते हैं this another of your wild stories. बोलता है कि ये फिर से कोई तुम्हारा मनगढ़ंत कहानी है ना। तो जियोफ इस पे बोलता है she met him in the arcade, Geoff said. बोलता है कि वो उससे आर्केड में मिली and told him how it had been, और उसने सारा बात मुझे बताया है।
तो इस पर फादर बोलते हैं कि one of these days you are going to talk yourself into a lot of trouble, her father said aggressively. पिताजी काफ़ी गुस्से के साथ बोलते हैं कि जिस तरह जिस तरीके से तुम कहानी बना बना के इतना झूठ बोलती हो ना, किसी एक दिन ऐसा होगा कि तुम अपने आप को काफ़ी बड़े मुसीबत में डाल लोगी। Geoff knows it's true, don't you Geoff? तो सोफी बोलती है कि जियोफ को मालूम है मैं सच बोल रही हूँ, है कि नहीं जियोफ? तो इस पर पिताजी बोलते हैं he don't believe you though he would like to. तो जियोफ चाहे भी तो तुम पे वो बिलीव नहीं करेगा। इतना करके ये सीन एंड होता है। अब देखिए फिर और दूसरा सीन सीन है यहाँ पे। The table lamp cast an amber glow across her brother's bedroom wall and across the large poster of United's first team squad. फिर से जियोफ का रूम का सीन है, उसका रूम का एक वॉल को डिस्क्राइब किया गया है। वहाँ पे एक टेबल लैंप जल रहा है जो कि येलो कलर का ग्लो बिखेर रहा है, ठीक है, उसके ब्रदर का बेडरूम वॉल पे, ठीक है। उस वॉल पे एक काफ़ी बड़ा पोस्टर लगा है यूनाइटेड का फर्स्ट टीम स्क्वाड का, ठीक है, और उस पूरा टीम का फोटो लगा हुआ है उस वॉल पे, और उस बड़े से पोस्टर के नीचे क्या क्या लगा है, the row of coloured photographs beneath, और नीचे में कई सारे फोटोग्राफ्स, कलर्ड फोटोग्राफ्स नीचे लगे हुए हैं, ठीक है। और इन कई सारे फोटोग्राफ्स में से तीन फोटोग्राफ तो क्या है, three of them of the young Irish prodigy Casey का है। इनमें से तीन फोटोग्राफ डेनी केसी का है। डेनी केसी को यहाँ पे आयरिश प्रोडिगी कहा गया है, वो भी यंग। आयरिश मतलब जो आयरलैंड को बिलोंग करे, प्रोडिगी का मतलब होता है एक्सट्रीमली टैलेंटेड यंग पर्सन, ठीक है। कम उम्र में काफ़ी टैलेंटेड बंदे को प्रोडिगी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डेनी केसी को प्रोडिगी कहा है, इसको याद रखिएगा। Promise you will tell no one, Sophie said. Sophie बोलते हैं कि प्रॉमिस करो कि तुम किसी को नहीं बताओगे, ऐसा जियोफ को बोलती है। जियोफ बोलता है nothing to tell is there, कुछ बताने को है भी नहीं, जियोफ बोलता है। तो इस पर सोफी बोलती है कि प्रॉमिस करो Geoff, dad would mother murder me, dad मुझे मर्डर कर देंगे, तुम प्रॉमिस करो ये बात तुम डैड को नहीं बताओगे। Only if he thought it was true, dad तुम्हारा मर्डर तो तभी करेंगे ना जब उन्हें ये बात का विश्वास हो जाए कि तुम सही सच बोल रही हो। सोफी बोलती है प्लीज़ जियोफ, बोलता है कि प्लीज़ मुझे मुझे प्रॉमिस करो। तो Christ Sophie, you are still at school. तो इस पर जियो बोलता है कि हे भगवान सोफी, तुम अभी भी स्कूल में हो और केसी के पास तो अभी भी कई सारी लड़कियां होंगी, ठीक है, कई सारी गर्लफ्रेंड होगी उसकी, वो क्यों तुम्हारे पीछे पड़ेगा। नो ही डजेंट। सोफी बोलती है कि नहीं नहीं है उसके पास कई सारी लड़कियां। तो इस पर जियोफ बोलता है चिरके कि how could you know that, तुम्हें ये बात कैसे पता कि उसका कोई लड़की नहीं है। He told me that's how, like उसने मुझे खुद बताया। तो इस पर जियो बोलता है as if anyone would tell a girl something like that, बोलता है कि कोई ये बात तुम्हें क्यों बताएगा, ठीक है तुम, तो येस ही डिड. सोफी बोलते हैं कि हाँ उसने मुझे बताया, ही इजंट लाइक दैट, वो दूसरे लड़कों की तरह नहीं है, ही इज़ क्वाइट, बोलता है कि वो काफ़ी शांत लड़का है।
Not as quiet as all that apparently, मतलब कि इतना भी क्वाइट नहीं है कि उसका कोई लड़की ना, गर्लफ्रेंड ना हो, ठीक है। It was nothing like that Geoff, it was me spoke first, मतलब कि ऐसा कोई बात नहीं है जियोफ, मैंने ही, मैं ही थी जिसने उससे पहले बात किया, ठीक है, वो मुझसे पहले बात नहीं किया। When I saw who it was I said, जब मैंने देखा कि मेरे बगल में डेनी केसी खड़ा है तो मैं बोली excuse me but aren't you Danny Casey, ठीक है। And he looked sort of surprised, और ये देख के डेनी केसी काफ़ी सरप्राइज हो गया और कहा यस दैट्स राइट, लाइक हाँ सही, मैं डेनी केसी हूँ। And I knew it must be him because he had the accent, और मैं समझ गई, उसका बोलने का तरीका से समझ गई कि वो डेनी केसी ही है, you know like when they interviewed him on the television, हम लोग जब भी उसे टेलीविज़न में देखें, जब इंटरव्यू में जब जिस तरीके से वो बोलता है ठीक उसी तरीके से वो मुझसे बोला, तो इससे मैं समझ गई कि ये डेनी केसी ही है। So I asked him for an autograph for little Derek, मैं अपने छोटे भाई डेरेक के लिए उससे एक ऑटोग्राफ ही मांगी, लेकिन हम दोनों के पास ही ना ही कोई पेपर था ना पेन था, तो इसीलिए हमने बस थोड़ी देर बात ही किया, अबाउट क्या चीज़ के बारे में बात किया, कपड़ों के बारे में बात किया इन द रॉयसेस विंडो, ठीक है। ही सीम्ड लोनली, वो अकेला दिख रहा था काफ़ी। After all it's a long way from the west of Ireland, तो वो लोनली इसलिए दिख रहा था क्योंकि उसका घर जो था वेस्ट ऑफ आयरलैंड में था, आयरलैंड का वेस्ट पार्ट में, और अभी ये लोग कहीं और होंगे तो आयरलैंड का किसी और पार्ट में होंगे, तो वहाँ से चूँकि ये काफ़ी दूर थे, दूर था डेनी केसी, इसलिए वो थोड़ा अकेलापन फील कर रहा था। And then just as he was going he said if I would care to meet him next week he would give me an autograph then. और जैसे ही हम लोग जाने वाले थे, मैं जाने वाली थी, तो वो खुद ही मुझसे बोलते हैं कि आ, क्या अगले हफ्ता मैं उनसे मिलना चाहूँगी, क्योंकि जब वो मिलेंगे तो अगले हफ्ता वो क्या कर पाएंगे, अपना ऑटोग्राफ दे पाएंगे। ऐसा सोफी बताती है जियोफ को कि डेनी केसी उसे खुद बोला कि अगले हफ्ता मिलोगी क्या तुम मुझसे, ऐसा बात है। Of course I said I would, तो मैं बोली हाँ बिल्कुल मिलूंगी, ठीक है। As if he would ever show up, तो इस पर जियोफ बोलता है कि वो तुमसे देखो मिलने आ ही जाएगा, नहीं आएगा ऐसा मिलने, ठीक है, ऐसा जियोफ बोलता है। You do believe me now don't you, like अब तो तुम मेरा विश्वास करते हो, है कि नहीं। इतने पे जियोफ क्या करता है, ही ड्रैग्ड हिज जैकेट, एक जैकेट उठाता है जो कि काफ़ी शाइनी था और शेप मतलब सही शेप में नहीं दिख रहा था, उसको सही तरीके से रखा नहीं हुआ था, ठीक है। From the back of the chair, jacket कहाँ से उठाता है वो, चेयर के पीछे पीछे से। And pushed his arms into it, और पहन लेता है। She wished he paid more attention to his appearance. Sophie सोच चाहती है कि जियोफ अपने अपीयरेंस को लेके, लुक्स को लेके थोड़ा और ध्यान दे, ठीक है। Wished he cared more about clothes, वो चाहती है कि वो अपने कपड़ों का ध्यान रखे। ही वॉज टॉल, वो सोचती जियोफ जो था वो एक काफ़ी लंबा इंसान था, with a strong dark face, ठीक है, हैंडसम सी थॉट, उसको अपना भाई काफ़ी हैंडसम लगता था। It's the unlikeliest thing I have I ever heard, he said. और जियोफ जैकेट पहन के ये बात बोलता है कि विश्वास नहीं हो रहा है तुम मुझे क्या बोल रही हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि डेनी केसी जैसा महान आदमी तुमसे ऐसा बोले कि तुम मुझसे नेक्स्ट वीक मिलो, मैं तुम्हें ऑटोग्राफ दूंगा, ठीक है, विश्वास नहीं हो रहा है तुम पे। इतने पे ये सीन एंड हो जाता है। अब एक और दूसरा सीन है यहाँ पे। ऑन सैटरडे, करते करते सैटरडे आ जाता है। They made their weekly pilgrimage to watch United. Weekly pilgrimage मतलब उनका ये हर हफ्ता का रूटीन था। हर सप्ताह वो क्या करते थे, एक पिलग्रिमेज की तरह, मानो एक तीर्थ यात्रा की तरह मैच देखने जाते थे यूनाइटेड टीम का, ठीक है। तो सैटरडे को ये लोग मैच देखने गए थे पूरा फैमिली। कौन कौन देखिए, सोफी गई हुई थी, उसके फादर गए हुए थे, लिटिल डेरेक गए गया था उसका छोटा भाई, ठीक है। ये तीनों लोग कहाँ बैठे थे, sat went down near the goal, goal की तरफ जाके खड़े हो गए थे। और जियो भी गया हुआ था, वो हर बार की तरह went with his mates higher up, अपने दोस्तों के साथ ऊपर कहीं बैठा हुआ था, ठीक है। ये चार लोग गए थे, मम्मी नहीं आई थी। यूनाइटेड वन टू नील, तो यूनाइटेड ये मैच को दो जीरो से जीत लेता है। And Casey drove in the second goal, और ये जो दूसरा गोल होता है वो डेनी केसी करता है, ठीक है। कैसे करता है देखिए, a blend of innocence and Irish genius. Casey को यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है, देखने में काफ़ी इनोसेंट है और आयरिश जीनियस है, ठीक है, दिमाग भी काफ़ी तेज़ है। गोइंग राउंड कैसे गोल करता है उसको यहाँ पे डिस्क्राइब किया हुआ है, देखिए लिखा है कि going round the two big defenders on the edge of the penalty area. Penalty area के किनारे पे दो हट्टे कट्टे प्लेयर्स खड़े थे, तो उनके उनको पास करते हुए, और जब वो पास कर रहा था उन दोनों उन दोनों प्लेयर्स को, तब उसके पिताजी, उनके पिताजी मतलब सोफी के पिताजी अपने सीट से ही चिल्ला रहे थे कि पास करो पास करो। और इतने पे and beating the hesitant goalkeeper, इतने पे आ, ये जो डेनी केसी है वो एक स्ट्राइक मारता है, क्या करता है कि गोलकीपर भी बीट हो जाता है, और कितने दूर से मारता है, फ्रॉम अ डजन यार्ड्स, बारह यार्ड दूरी से लगभग एक स्ट्राइक मारता है और गोलकीपर को बीट करते हुए एक गोल कर देता है, ये दूसरा वाला गोल, ठीक है। सोफी ग्लोड विथ प्राइड, जैसे ही डेनी केसी गोल करता है तो सोफी पूरा गर्व करने लगती है, मानो ये इसी का बंदा हो, ठीक है। आफ्टरवर्ड्स जियोफ वॉज एक्सटेटिक, ठीक है, और बाद में गोल होने के बाद जियो भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है, ठीक है। I wish he was an Englishman, someone said on the bus. तो जब ये लोग वापस अब घर लौट रहे हैं बस में बैठ के, तो एक एक इंसान कहता है कि काश ये डेनी केसी एक इंग्लिशमैन होता, ये है तो क्या आयरिश है, ठीक है। Ireland will win the World Cup, little Derek told his mother when Sophie brought him home. जब ये लोग घर पहुंच गए तो घर पहुंचते ही जो सोफी का छोटा भाई है डेरेक, वो बोलता है कि इस बार वर्ल्ड कप तो आयरलैंड ही जीतेगा, ठीक है। Her father was gone to the pub to celebrate, और पिताजी इस जीत को सेलिब्रेट करने के लिए पब में गए हुए थे।
What what's this, इतने पे ये सीन एंड हो जाता है। अब दूसरा दिन अगला सीन है यहाँ पे, ठीक है। फिर से अब जैंसी आती है सीन में। जैंसी बोलती है कि तुम क्या ये सब बोल रही हो। अगले हफ्ता जैंसी ऐसा बोलती है सोफी को कि तुम क्या अफवाह फैला रही हो हर जगह। अबाउट व्हाट, सोफी बोलती है कि किस बारे में, मैं क्या बोली। तो जैंसी बोलती है कि your Geoff told our Frank या you met Danny Casey, तुम्हारे बड़े भाई जियोफ ने मेरे बड़े भाई फ्रैंक को कहा कि तुम डेनी केसी से मिली हो, ठीक है। मतलब सोफी ने जो जियोफ को बताया था कि वो डेनी केसी से मिली है आर्केड में, ये बात जियोफ ने फ्रैंक को बता दिया। फ्रैंक कौन है? जेंसी का बड़ा भाई, ठीक है। This wasn't an inquisition, just Jancy being noisy. तो यहाँ पे राइटर हमें बताते हैं कि uh, ये कोई क्वेश्चन नहीं था, ठीक है, ये कोई क्वेश्चन नहीं था, ये जस्ट जेंसी का ये आदत है कि हर मामले में दखल देना, ठीक है। बट सोफी वॉज स्टार्टल्ड, लेकिन ये बात सुनकर सोफी काफ़ी चौंक गई। क्यों चौंक गई? ओ डैड, देखिए अरे वो बात, अब क्यों चौंक गई अभी समझेंगे, ठीक है। तो Jancy frowned sensing she was covering, Jancy गुस्से से देखती है, वो उसको शक होता है कि कुछ बात छिपा रही है ये सोफी, ठीक है। देखिए हाँ वो बात, ठीक है, वेल यस I did, बोलता है कि हाँ मैं मिली, ठीक है। You never did, Jancy exclaimed. Jancy बोलती है कि तुम कभी मिली नहीं हो, तुम झूठ बोल रही हो ना। Sophie glared at the ground, तो सोफी ग्राउंड पर देखने लगती है। Damn that Geoff, this was a Geoff thing not a Jancy thing. Sophie सोचती है कि ये बात जियोफ के लिए था, ठीक है, जियोफ जेंसी के लिए नहीं था ये बात। जियोफ ने ये बात क्यों जेंसी के बड़े भाई फ्रैंक को बता दिया, ठीक है। मैंने काफ़ी विश्वास करके ये बात जियोफ को बोला था। It was meant to be something special just between them, ये काफ़ी एक स्पेशल बात था। कौन सा बात? ये सोफी का डेनी केसी से मिलना काफ़ी स्पेशल बात था, काफ़ी सीक्रेट था। ये बात सिर्फ जियोफ को जाने लायक था क्योंकि क्योंकि सोफी अपने करीब सबसे जियोफ को ही मानती है। तो सोफी ये बात जियोफ को बताई थी, जियोफ ने ये बात जेंसी को बता दिया, तो इससे सोफी को काफ़ी बुरा फील होता है, ठीक है। वो बोलते हैं कि ये तो ये बात तो सिर्फ जियोफ के लिए था, जेंसी के लिए नहीं, ठीक है। समथिंग सीक्रेट, ये एक सीक्रेट बात था जो कि जियोफ को नहीं बताना चाहिए था। It wasn't a Jancy kind of thing at all, और जेंसी को तो खास कर से नहीं बताना चाहिए था। क्यों? क्योंकि अगर आप इस गौकी जेंसी को ये बात बता देंगे कुछ इस तरीके का बात, तो क्या होगा कि पूरा नेबरहुड जान जाएगा इस बात के बारे में। मतलब जेंसी के पेट में कोई बात पचता नहीं है। इसके ऊपर भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि, कि सोफी क्यों नहीं चाहती थी जेंसी को सारा बात पता चले। तो जेंसी का आदत क्या था, वो सबको ये बात बता देती थी, ठीक है। Damn that Geoff was nothing secret, बोलता है कि क्या, क्यों जियोफ, क्यों तुमने ऐसा किया, क्या हमारे बीच कुछ भी सीक्रेट नहीं है क्या?
तो it's a secret meant to be. Sophie अब इतना सोचने के बाद जेंसी को बोलती है कि ये एक सीक्रेट है। I will keep a secret Soph, you know that. Jancy बोलती है कि मैं भी सीक्रेट रखूंगी, मैं किसी को नहीं बताऊंगी, मुझे बताओ सारा बात क्या हुआ। I wasn't going to tell anyone, there will be a right old row if my dad gets to hear about it. इस पर सोफी बोलती है मैं इसलिए ये बात किसी को नहीं बता रही हूँ क्योंकि तुम्हें मालूम ही है अगर मेरे पिताजी को इस बारे में पता चल गया तो फिर से वही पुराना आ, जो रो है, जो झगड़ा है, बवाल है, वो खड़ा हो जाएगा, ठीक है। जैंसी ब्लिंक्ड, तो जैंसी चौंक के बोलती है और रो, झगड़ा होगा इस बात पे। I would have thought he would be chuffed as anything. मैं तो सोची कि तुम्हारे पिताजी चफ्ड यानी प्लीज्ड, डिलाइटेड, काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे ये बात सुन के। तो ये बात सुन के सोफी यहाँ पे समझ जाती है कि she realise then that Jancy didn't know about the date bit, Geoff hadn't told about that. Jancy को डेट के बारे में मालूम नहीं है, चलो जियोफ ने ये बात तो उसे नहीं बताया कम से कम। यहाँ पे आ, सोफी काफ़ी स्टार्टल, चौंक गई थी कि जेंसी को सारा बात पता लग गया है। सारा बात देखिए, दो बात है यहाँ पे। पहला बात यह है कि सोफी का डेनी केसी से मिलना, ये बात जियोफ को भी मालूम है, जियोफ के घर में सबको मालूम है, पिताजी को भी मालूम है, ठीक है, जो कि बिलीव नहीं किए इस बात को। और दूसरा बात यह था कि आ, ये डेनी केसी जो है ये सोफी से अगले हफ्ता मिलने वाला है, जिसको कहा गया है यहाँ पे डेट, ठीक है, मिलके उसको ऑटोग्राफ देगा। ये बात जो है ये सिर्फ जियोफ को मालूम है, ये पिताजी को भी मालूम नहीं है। तो यहाँ पे सोफी स्टार्टल हो गई थी, चौंक गई थी ये सोच के कि कहीं जेंसी को ये डेट के बारे में तो मालूम नहीं चल गया, ठीक है। तो यहाँ पे सोफी काफ़ी रिलैक्स फील करती है कि चलो जेंसी जेंसी मतलब जेंसी को ये बात मालूम नहीं चला, ठीक है। शी ब्रीदेड मोर इजीली, अब वो काफ़ी अच्छे से सांस लेती है। So Geoff hadn't let her down after all, चलो जियोफ ने इतना तो मेरा लाज रखा। He believed in her after all, तो इसका मतलब जियोफ को मेरे बातों पे विश्वास है। After all some things might be secret, मतलब कि कुछ तो आ, कुछ तो उसने लाज रख लिया हमारे रिश्ते का, ठीक है, सेक्रेट है यहाँ पे। It was just a little thing really, I asked him for an autograph but we hadn't any pen और paper, so it was no good. How much had Geoff said. तो देखिए सोफी बताती है डिटेल में जेंसी को कि क्या क्या हुआ। वो बताती है कि ज़्यादा कुछ हुआ नहीं, मैं बस उनसे ऑटोग्राफ मांगी, लेकिन हम दोनों के पास ही ना पेपर था ना पेन था, तो ऑटोग्राफ नहीं ले पाई। बस इतना बोल के वो रुक जाती है और वो सोचती है कि हाँ जियोफ ने कितना बताया होगा इसको।
Jesus I wish I would have been there. तो जेंसी बोलती है कि काश मैं भी वहाँ होती तुम्हारे साथ। तो इस पर Sophie बोलती है of course my dad didn't want to believe it. देखिए ये तो तुम जानती हो मेरे पिताजी इस बात को बिलीव नहीं करते हैं। तो पित-, ऐसा इंसान जो कोई बात को बिलीव ना करे, शक करे, उसको बोलते हैं स्केप्टिकल और पेसिमिस्टिक। जो सोचता रहे कि कुछ बुरा हो जाएगा, ऐसा जिसके दिमाग में चलता रहे, उसको बोलते हैं पेसिमिस्टिक और स्केप्टिकल, ठीक है। ये दो वर्ड याद रखिएगा। तो पिताजी इस बात को बिलीव ही नहीं कर रहे हैं कि मैं डेनी केसी से मिली हूँ। You know what a misery is, तुम्हें तो मालूम ही है वो कितना मतलब हमेशा टेंशन में रहते हैं, कभी खुश नहीं रहते हैं। But the last thing I need is queues of people around our house. Last thing I need का मतलब होता है मुझे ये चीज़ नहीं चाहिए। Sophie को क्या नहीं चाहिए कि मेरे घर के बाहर लाइन लग जाए लोगों का और लोग ये पूछे मेरे घर में आके कि डेनी केसी का क्या माजरा है, ठीक है। He would murder me, क्योंकि अगर, क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो मेरे पिताजी मेरा मर्डर कर देंगे। And you know how my mum gets when they are alone. तुम्हें मालूम ही है कि मेरी माँ का क्या हाल हो जाता है जब घर में कोई झगड़ा होता है। तो जैंसी सेट होस्ट, तो जैंसी काफ़ी धीरे से फुसफुसा कर बोलती है you can trust me so you know that, लेकिन तुम मेरा विश्वास कर सकती हो, मैं ये बात किसी को नहीं बताऊंगी, ठीक है। चलिए, तो इतने पे दोनों का बातचीत खत्म हो जाता है। यहाँ पे एक ही क्वेश्चन ये मेन वाला बनेगा कि आ, क्यों नहीं चाहती थी Sophie, क्यों नहीं चाहती थी कि ये बात जैंसी को पता चले, ठीक है। ये क्वेश्चन ये बनता है। और बस देखिए अब दूसरा फिर सीन यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। अब आगे क्या होता है देखिए। After dark she walked by the canal along a shattered, sorry sheltered path lighted only by the glare of the lamps from the wharf across the water. ये वॉर्फ को पहले समझ लीजिए। वॉर्फ एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो कि कैनल या फिर रिवर के किनारे बना हुआ हो, जहाँ पे शिप रुकते हैं और जो सामान या फिर पैसेंजर है उसको लोडिंग अनलोडिंग करते हैं। कैनल समझते हैं आप, इस पिक्चर में देख सकते हैं ये कैनल है, ठीक है। तो ये कैनल है, कैनल के किनारे एक ऐसा स्ट्रक्चर बना हो जहाँ पे नाव रुकता हो सामान या फिर पैसेंजर को लोड अनलोड करने के लिए, उस स्ट्रक्चर को बोलते हैं वॉर्फ, ठीक है। तो देखिए शाम का समय है, ये उस दिन का बात हो रहा है जब Sophie डेनी केसी से मिलने वाली है, ठीक है। हमें पता है कि इन दोनों का डेट फिक्स हुआ है, आज डेनी केसी Sophie से मिलके एक ऑटोग्राफ देने वाला है, ठीक है। तो वही शाम है, ये लिखा है कि शाम को अंधकार हो चुका है, Sophie जो है वो वॉक कर रही है कैनल के किनारे, along a sheltered path lighted only by the glare of the lamps. और वो पाथ जो रास्ता है वो शेल्टर्ड है, ऊपर छत लगा हुआ है और वहाँ पे सिर्फ एक ही लाइट आ रहा है, रोशनी आ रहा है। कहाँ से? वॉर्फ से कुछ लैम्प्स का रोशनी आ रहा है वहाँ तक, ठीक है।
And the unceasing drone of the city was muffled and distant. Drone का मतलब होता है जो साउंड है, सिटी का जो अनस्टॉपेबल साउंड है वो यहाँ पे धीरे धीरे आ रहा था, मफल्ड था, मतलब काफ़ी कम आवाज़ आ रहा था, काफ़ी दूर से आवाज़ आ रहा था। It was a place she had often played in when she was a child. ये प्लेस सोफी के काफ़ी करीब था, क्यों? क्योंकि वो बचपन में यही खेला करती थी। फिर एक वहाँ पे इकलौता एक पेड़ था, उस पेड़ के नीचे एक वुडन बेंच लगा हुआ था जहाँ पे अक्सर जो लवर्स होते थे वो बैठ के बातें किया करते थे। तो सोफी भी उस चेयर पे बैठ जाती है वुडन बेंच पे, ठीक है। ये एक काफ़ी परफेक्ट प्लेस था। She had always thought so for a meeting of this kind. इस टाइप का मुलाकात के लिए, ऐसे डेट के लिए, ऐसे स्पेशल पर्सन से मिलने के लिए सोफी के नज़र में ये एक परफेक्ट प्लेस था। ऐसे इंसान जो चाहते हो कि जिन्हें कोई ना देखे, छिप के जिसे मिलना है, उसके लिए ये परफेक्ट प्लेस था। He knew, uh, she knew he would approve. Sophie को मालूम था कि अगर डेनी केसी यहाँ पे आया तो उसे भी ये प्लेस काफ़ी पसंद आएगा। For some while waiting she imagined his coming. अब सोफी वहाँ पे बैठे बैठे इंतज़ार कर रही है, ठीक है, और वो इमेजिन करती है कि डेनी केसी चलते सामने की तरफ आ रहा है, ठीक है। She watched along the canal seeing him come out of the shadows. वो देखती है कि शैडोज के बीच में डेनी केसी का फिगर आ रहा है सामने। Imagining her own her own consequent excitement, और वो ये भी इमेजिन कर रही है कि वो कितना एक्साइट हो रही है, ठीक है। Not until some time had elapsed did she began balancing against the idea of he is not coming. फिर थोड़ा टाइम जब पास हो गया, जब टाइम पास होने के बाद उसे ये बात अब धीरे धीरे रियलाइज़ हो रहा है, वो अब इस थॉट को बैलेंस, रियलिटी को एक्सेप्ट कर रही है कि डेनी केसी आने वाला नहीं है। अभी तक तो आपने जो भी देखा था, जो भी सुना अभी तक स्टोरी में कि उसका मुलाकात आर्केड में हुआ डेनी केसी के साथ, डेनी केसी उसे एक हफ्ता बाद मिलने के लिए बुलाया यहाँ पे, ठीक है। तो ये सब सोफी का क्या है, फैंटेसी है, वो रियलिटी में डेनी केसी से मिली ही नहीं है, ठीक है। सब फैंटेसी है, रियलिटी में मिली नहीं है, सब उसका मनगढ़ंत कहानी है ये सब। तो इतना वो हीरो वॉर्शिपिंग के पीछे पड़ गई है कि वो खुद भी यहाँ पे अभी सज धज के डेट के लिए आ चुकी है, लेकिन असलियत में तो डेनी केसी यहाँ पे आने वाला नहीं है, उसका मुलाकात ही नहीं हुआ है कभी इसके साथ। तो देखिए वो खुद भी इतना वो इसमें पागल हो चुकी है फैंटेसाइजिंग करने में कि वो खुद ही इस बात को रियलाइज़ नहीं कर पा रही थी। यहाँ पे लिखा हुआ था वो खुद ही इमेजिन कर रही है डेनी कैसे चलता हुआ आ रहा है, वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइट हो गई है, ठीक है, वो ये सब इमेजिन कर रही है। रियलाइज़ कब होता है उसे, जब कुछ टाइम बीत जाता है ना, टाइम बीतने के बाद तब उसे धीरे धीरे ये बात रियलाइज़ होता है कि डेनी केसी नहीं आने वाला है, एकदम पागल सी हो गई है वो। फिर आगे देखिए, Here I sit she said to herself, वो खुद से ही बात करती कि यहाँ पे मैं बैठी हुई हूँ, मैं चाहती हूँ कि डेनी केसी आए मेरे पास, ठीक है। विशिंग ही वुड कम, वो चाहती है कि वो आए। And sensing the time passing, और वो ये भी महसूस कर रही है कि टाइम धीरे धीरे गुजर रहा है, जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है डेनी केसी का आने का संभावना और भी कम होते जा रहा है। I feel the pangs of doubt stirring inside me, उसके अंदर जो डाउट का जो डर है कि डेनी केसी नहीं आने वाला है, ये जो पेन है उसको अब ये धीरे धीरे फील हो रहा है। I watch for him but still there is no sign of him, मैं उसे उसका इंतजार कर रही हूँ लेकिन उसका कोई साइन नहीं आने का। I remember Geoff saying he would never come, मुझे ये भी बात याद आ रहा है जियोफ ने कहा था मुझसे घर में कि वो कभी नहीं आएगा मुझसे मिलने। कौन? डेनी केसी, ठीक है। And how none of them believe me when I told him, और मैं घर में सबको बोली थी लेकिन किसी ने मेरा विश्वास नहीं किया था। तो ये सब बात अभी सोफी को याद आ रहा है, ठीक है। I wonder what will I do, what can I tell them now if he doesn't come. Sophie सोच रही है कि अब मैं क्या करूँगी, घर में क्या बोलूँगी अगर वो नहीं आता है तो। But we know how it was, लेकिन हमें पता है कि हमारा रिश्ता कैसा है, हमें यानी सोफी और डेनी केसी को। अब फिर से यहाँ पे फैंटेसाइज करना शुरू करती है, Danny and me, that's the main thing, और यही मेन बात है। दुनिया क्या सोचता है मुझसे उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, हम दोनों जानते हैं कि हम दोनों का रिश्ता कैसा है। How can you help what people choose to believe, लोग क्या बिलीव करते हैं इस पर मेरा कंट्रोल तो नहीं है। But all the same it makes me despondent, लेकिन खैर जो भी हो, अभी डेनी केसी मुझसे मिलने नहीं आया तो इससे मैं काफ़ी ज़्यादा सैड हूँ। This knowing I will never be able to show them they are wrong to doubt to me, और मैं सैड इसलिए हूँ क्योंकि मैं कभी भी अपने घर वालों के सामने ये बात साबित नहीं कर पाऊँगी कि वो लोग गलत थे जब जो लोग मुझसे मुझ पर शक कर रहे थे, ठीक है। She waited measuring in this way the changes taking place in her, वो इंतज़ार कर रही है और वो इस बात को पूरा ऑब्जर्व कर रही है कि क्या क्या चेंजेस उसके अंदर हो रहा है, माइंडसेट में क्या क्या चेंज हो रहा है। Resignation was no sudden thing, इतनी जल्दी हार मान लेना ये ईजी बात नहीं है। वो धीरे धीरे ये बात को रियलाइज़ कर रही है कि उसका भ्रम अब टूट रहा है, सपनों की दुनिया से वो अब बाहर आ रही है, ठीक है। अब यहाँ आप सोच रहे होंगे कि जब डे-, आ, सोफी जो है डेनी केसी से मिली नहीं, सोफी जो है वो डेनी केसी से कभी मिली नहीं, लेकिन स्टोरी इस तरीके से लिखा हुआ है कि हमें शक हो रहा है कि क्या सच में मिली थी कि नहीं मिली थी, ये डाउट हो रहा है हमें भी। तो ये राइटर का लिखने का तरीका है, ठीक है। राइटर चाहते हैं कि ये स्टोरी इंटरेस्टिंग बना रहा है, राइटर खुद, मतलब राइटर चाहते हैं कि जो रीडर है हम लोग खुद इंटरप्रेट करें, खुद ही सोचे कि वो सच में मिली थी कि नहीं बनी थी। राइटर कौन है? A.R. Barton है। इनका मकसद ही है कि रीडर के मन में, रीडर के मन में डाउट पैदा करना कि सोफी सच में इससे मिली थी कि नहीं मिली थी। और रीडर काफ़ी, राइटर जो है काफ़ी सक्सेसफुली इतना अच्छे तरीके से लिखे हैं कि हम समझ ही नहीं पा रहे कि सच में मिली थी कि नहीं मिली थी। असलियत लेकिन यह है कि नहीं मिली थी, ठीक है। चलिए, तो स्टोरी को इंटरेस्टिंग बनाने के, बनाने के लिए राइटर ऐसा लिखते हैं, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है। चलिए, हम्म, यहाँ पे हम लोग now I have become sad she thought. अब वो सोचती है कि अब मैं उदास हो रही हूँ। And it is a hard burden to carry, और ये काफ़ी बड़ा बोझ है कैरी करने का, ये दुख जो है इसको कैरी करना काफ़ी मुश्किल है। Sitting here waiting and knowing he will not come, I can see the future and how I will have to live with this burden. वो यहाँ पे इंतज़ार कर रही है और ये बात भी उसे मालूम है कि वो जिसका इंतज़ार कर रही है वो आने वाला नहीं है, ठीक है। अब रियलिटी की तरफ वो उसका ध्यान जा रहा है, ठीक है। और कैसे उसे ज़िंदगी भर इस बर्डन को ढोना पड़ेगा, ज़िंदगी भर लोग उसे सुनाएंगे कि तुम खाली फेंकती हो, खाली झूठ बोलती हो, ठीक है। They of course will doubt me as they always doubted me, but I will have to hold up my head remembering how it was. समझ रहे हैं ये बात? जो लोग मुझ पर शक कर रहे थे वो अभी भी मुझ पर शक करते ही रहेंगे, लेकिन मुझे अपना सिर को, अ, मतलब कॉन्फिडेंस को हाई रखना है, क्योंकि मुझे पता है कि कैसा चीज़ है, कैसा रिलेशनशिप है हम दोनों का। ऑलरेडी आई इनविसेज, मतलब imagine the slow walk home. अब सोफी वहाँ पे बैठे बैठे इमेजिन कर रही है कि वो धीरे धीरे घर जा रही है। घर जाने के बाद जियोफ काफ़ी डिसअपॉइंट हो जाता है ये जान के कि डेनी केसी मिलने नहीं आया, ठीक है। सोफी जियोफ को भी ये बात बताती है कि डेनी केसी उसे मिलने नहीं आया। And then he will fly out and slam the door. ये सोफी इमेजिन करती है कि फिर जियोफ ये बात जानने के बाद वो जल्दी से जाएगा और रूम को, रूम के दरवाजे को जोर से बंद करेगा। But we know how it was, लेकिन हर जगह उदासी रहेगा, लेकिन हमें पता है हमारा रिलेशनशिप कैसा है, हमें यानी सोफी और डेनी केसी को। I shall tell myself, मैं खुद को बोलूँगी कि डेनी एंड, मैं खुद को बोल रही हूँ कि हमें पता है कि हमारा रिलेशनशिप कैसा है, डेनी और मेरा। It's a hard thing this sadness, ये जो दुख है इसको कैरी करना काफ़ी हार्ड थिंग है, ठीक है। She climb the crumbling steps to the street. अब सोफी वापस घर जा रही है, वो टूटी फूटी जो सीढ़ियाँ थी उसको चढ़ के रास्ते तक पहुंच जाती है और गुजर रही है वो अब सामने, पब के सामने से गुजर रही है, ठीक है। वहाँ पे देखती है कि उसके पिताजी का साइकिल वहाँ पे लगा हुआ था, ठीक है। और ये बात ये देख के वो काफ़ी खुश होती है, मतलब थोड़ा रिलैक्स फील करती है कि चलो अभी घर जाएंगे तो पिताजी का तो सामना नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। Excuse me but aren't you Danny Casey, वो फिर से वो अपना वो मुलाकात को याद करती है जो आर्केड में हुआ था, ठीक है। वो खुद याद करती है कि उसने कैसे कहा था कि अरे आप डेनी केसी तो नहीं है। Coming through the arcade she pictured him again outside Royce. अब वो गुजर रही है, आर्केड से होते हुए गुजर रही है, तो फिर से वो रॉयसेस का दुकान जब देखती है तो फिर से वो सारा चीज़ को इमेजिन करती है। ही टर्न्स रेडनिंग स्लाइटली, वो इमेजिन कर रही है कि डेनी केसी उसकी तरफ मुड़ता है और शर्म के मारे लाल हो जाता है और बोलता है कि येस that's right, हाँ मैं डेनी केसी हूँ। ये सारा वो फिर से इमेजिन करती है लौटते वक्त। I watch you every week with my dad and my brothers, we think you are great, मतलब कि मैं हर हफ्ता तुम्हें देखती हूँ, ठीक है, मेरे पिताजी मेरे भाइयों के साथ में, और तुम ग्रेट हो।
Oh well now that's very nice, ऐसा डेनी केसी बोलते हैं। I wonder would you mind signing an autograph, वो फिर से वो बात इमेजिन कर रही है कि कैसे वो डेनी केसी से ऑटोग्राफ मांगती है। His eyes are on the same level as your own, दोनों का आँख सेम लेवल पर, मतलब दोनों का हाइट लगभग बराबर है, ठीक है। His nose is freckled, no, nose पे हल्के हल्के रेड डॉट्स है, ठीक है। एंड, uh, टर्न्स अपवर्ड स्लाइटली, और नोज थोड़ा ऊपर की तरफ खड़ा हुआ है, ठीक है। And when he smiles he does so shyly exposing teeth with gaps between, और जब वो स्माइल करता है ना, इतना शर्माते हुए स्माइल करता है कि उसके जो दांत दिखते हैं, दांतों के बीच में गैप जो है वो भी दिख जाता है। His eyes are green, eyes के बारे में तो पहले से मालूम है। And when he looks straight at you they seem to shimmer, और जब वो तुम्हें स्ट्रेट देख रहा होता है तो उसके आँख लगभग शाइन करते हैं, ठीक है। शिमर का मतलब होता है शाइन करना, ग्लीमर करना, ठीक है। दे सीम जेंटल, काफ़ी जेंटल आँखें हैं उसके, ऑलमोस्ट अफ्रेड, एक डर है, लाइक ए गजील्स, जैसे गजील का आँख होता है वैसे ही उसके आंखों में डर दिखता है। एंड यू लुक अवे, और फिर आप शर्मा के आप भी उधर देखते हैं। You let his eyes run over a little, वो लड़की यानी सोफी दूसरी तरफ इसलिए देखती है कि वो चाहती है कि, आ, डेनी केसी इत्मीनान से उसके चेहरे को देख पाए, ठीक है। And then you come back to find them slightly breathless, और फिर जब वापस सोफी, आ, डेनी केसी के आंखों में देखता है तो पाता, पाता है, पाती है कि वो ब्रीथलेस मतलब बेचैन है वो, ठीक है। And he says I don't seem to have a pen at all, और फिर डेनी केसी बोलता है कि मेरे पास तो पेन ही नहीं है। और फिर सोफी भी रियलाइज़ करती है कि उसके पास भी नहीं है। My brothers will be very sorry you say, Sophie बोलती है कि मेरे जो भाई है वो लोग काफ़ी अफसोस करेंगे, मैं एक ऑटोग्राफ लेके नहीं आ पाई। And afterwards you wait there alone in the arcade for a long while, standing where he stood, remembering the soft melodious voice, the shimmer of green eyes. और फिर बाद में, मतलब अभी का सिचुएशन क्या है कि वो उसी प्लेस में, उसी आर्केड में वहाँ पे अकेली खड़ी है और सारा जो बातचीत था उसको याद कर रही है, ठीक है, कि कैसे मुलाकात हुआ था, कितना अच्छा वॉइस था, कितना अच्छा आंखों में शाइन था, ठीक है। No taller than you, height भी ज़्यादा नहीं था, एकदम बराबर का हाइट था। नो बोल्डर देन यू, ठीक है। द प्रोडिगी, एक, एक, एक सही मायने में वो एक प्रोडिगी ही था। The innocent genius, the great Danny Casey. कैसे यहाँ पे हीरो वॉर्शिपिंग किया जा रहा है वो आप देखिए। फिर आगे लिखा है and she saw it all again, और वो फिर से ये सारा बात इमेजिन करती है। लास्ट सैटरडे वो मैच के बारे में इमेजिन करती है, ठीक है, जब ये लोग फुटबॉल मैच देखने गए थे, सैटरडे को ही गए थे। Saw him ghost past the lumbering defender, वो देखती है, इमेजिन कर, मतलब याद करती है, रिकॉल करती है कि कैसे डेनी केसी ने घोष पास्ट मतलब काफ़ी फुर्ती से किसी के सामने से निकलना। वो जो डिफेंडर्स थे, दो हट्टे कट्टे डिफेंडर्स, उसके सामने से वो निकले, निकला था डेनी केसी, ठीक है। लम्बरिंग मतलब heavy. Heard the 50,000 catch their breath as he hovered momentarily over the ball. तो 50,000 जो ऑडियंस थे वो लोग कैसे अपना सांस थाम के वो देख रहे थे, और डेनी केसी काफ़ी मोमेंटरी धीरे धीरे करके बॉल को लेते हुए आगे बढ़ रहा था। And then the explosion of sound as he struck it crisply into the goal. और जैसे ही डेनी केसी गोल करता है तभी जो साउंड का एक्सप्लोजन होता है, जो शोर होता है, the sudden thunderous eruption of exultant approbation, वो जो अचानक से आवाज़ आता है, एक्सल्टेंट का मतलब ग्रेट जॉय, एक्सटेटिक, काफ़ी ज़्यादा खुशी का जो तारीफ का जो आवाज़ आता है वो इस उस सीन को इमेजिन करती है, ठीक है। बस इसी के साथ ये स्टोरी एंड हो जाता है। तो इस स्टोरी का जो टाइटल है इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। टाइटल क्या है? Going Places. आपको स्टार्टिंग में ही बताए थे कि इस आ, ये एक ईडियम है जिसका लिटरल मीनिंग क्या होता है? अपने करियर में सक्सेसफुल होना। लेकिन इस स्टोरी का टाइटल क्या Going Places सही है कि नहीं है? तो बोल सकते हैं सही है, क्योंकि Going Places में यहाँ पे क्या है? आयरनी है, ठीक है। आयरनी का मतलब होता है कि जो चीज़ आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं ठीक उसका उल्टा हो जाए। यहाँ पे Sophie जो है वो एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली को बिलोंग करती है, लेकिन उसका सपना काफ़ी बड़ा बड़ा है। वो इमेजिन करती है डेनी केसी से मिलना जो कि असलियत में नहीं होता है, ठीक है। तो स्टोरी में क्या है, आयरन, सॉरी टाइटल में क्या है, आयरनी है, इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे एक अच्छा क्वेश्चन ये भी बनता है कि Sophie जो इतना सपना देखती है उसका सपना देखना सही है कि नहीं है, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर आप इस तरीके से दे सकते हैं कि सपना देखना सही है, क्योंकि सपना जब तक देखेंगे नहीं तो पूरा कैसे होगा। तो सही है एक हिसाब से, लेकिन थोड़ा सा प्रैक्टिकल आउटलुक मतलब रखना चाहिए इंसान का, एकदम ही सपने में बह नहीं जाना चाहिए, ठीक है। सपना देखना गलत नहीं है, लेकिन ये हुआ। फिर एक क्वेश्चन ऐसा बनेगा, मान लीजिए आपको बोलेंगे कि इमेजिन कीजिए कि Sophie के जो फादर है उनको ये बात पता चल जाता है डेट के बारे में, ठीक है, डेट के बारे में पता चल जाता है Sophie के पिताजी को। तो Sophie जब वापस घर आती है ना, तो पिताजी क्या करते हैं, कस के इसको धुलाई लगा देते हैं, ठीक है, कस के इसका मतलब पीटते हैं। तो ये आ, धुलाई देखने के बाद जियोफ जो है काफ़ी ज़्यादा सैड हो जाता है और रात को क्या करता है, एक डायरी लिखता है। अब वो क्या सोच के डायरी लिखेगा, इसके ऊपर एक बोलेंगे डायरी एंट्री लिखिए, ठीक है। तो ये आंसर क्वेश्चन जो है जो है दे दिए हैं वेबसाइट में, आप जाके इसको प्रिपेयर कीजिएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है आ, कि मान लीजिए आगे चल के फ्यूचर में Sophie जो है वो सच में डेनी केसी से मिलती है, तो दोनों के बीच में क्या डायलॉग होता है वो लिखने बोलेंगे डायलॉग, ठीक है। तो ये बात, ये क्वेश्चन भी आता है। तो ये सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स जो है वो आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये स्टोरी पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा। तो वीडियो को अच्छा, वीडियो अगर अच्छा लगा है आपको तो तीन काम कर दीजिए, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चैनल पर और भी वीडियोस है आप उनको देखिए, उनसे काफ़ी आपको हेल्प मिलेगा। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.